पाठ दस, उड़न परी सुनीता विलियम्स, पाठ प्रवेश। यह पाठ अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स के जीवन, उनके व्यक्तित्व और कृतित्व को प्रस्तुत करता है तथा अंतरिक्ष संबंधी उनके उल्लेखनीय कार्यों के बारे में बताता है। सफल अंतरिक्ष वैज्ञानिकों की सूची में सुनीता विलियम्स का नाम प्रमुख है। पाठ उद्देश्य, वैज्ञानिक का परिचय देना, अंतरिक्ष के रोचक अनुभव बताना, वैज्ञानिकों को सम्मान देना, महिलाओं को आगे बढ़ने की प्रेरणा देना। डॉक्टर सुनीता एल विलियम्स भारतीय मूल की अमेरिकी नागरिक हैं। वह एक एस्ट्रोनॉट तथा अमेरिकन नेवी में अधिकारी हैं। उन्हें स्पेस स्टेशन के अंदर उड़ने का काफ़ी अनुभव है। इसी कारण उन्हें उड़न परी कहा जाता है। सुनीता विलियम्स का जन्म 19 सितंबर 1965 को अमेरिका के ओहियो प्रांत के क्लीवलैंड में हुआ था। उनके पिता डॉक्टर दीपक पांड्या मूल रूप से भारतीय हैं। वे गुजरात के मंगरौल के रहने वाले हैं। वे पेशे से एक डॉक्टर रहे हैं। सुनीता विलियम्स की माँ बोनी जालोकर पांड्या स्लोवेनियाई हैं। सुनीता के पति का नाम माइकल जे विलियम्स है। सुनीता विलियम्स अमेरिका में पली बढ़ी, परंतु उन पर पिता के भारतीय संस्कारों का काफ़ी प्रभाव पड़ा है। वे भारतीय संस्कारों को बहुत सम्मान देती हैं। वे जब भी अंतरिक्ष यात्रा पर जाती हैं तो भगवान गणेश की मूर्ति तथा श्रीमद् भगवत गीता अपने साथ ले जाती हैं। उन्हें भारतीय भोजन भी बहुत पसंद है। सुनीता विलियम्स को अंतरिक्ष में सबसे अधिक समय तक रहने वाली विश्व की पहली महिला होने का गौरव प्राप्त है। उन्होंने अपने दो स्पेस मिशन में 322 दिन स्पेस में व्यतीत किए। उन्होंने महिला अंतरिक्ष यात्री के रूप में 50 घंटे तथा 40 मिनट तक स्पेस वॉक करने का भी रिकॉर्ड बनाया है। सुनीता विलियम्स शुरू से ही मेधावी थीं। वे मैसाचुसेट्स के नीधम हाई स्कूल में पढ़ती थीं। सन उन्नीस सौ तिरासी में उन्होंने अपनी स्कूल की पढ़ाई पूरी की थी। सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में नासा ने एक अंतरिक्ष यात्री के रूप में उनका चयन किया। अंतरिक्ष यात्री के रूप में सुनीता विलियम्स के अनुभव बहुत रोचक हैं। वैज्ञानिक अनुसंधान के पश्चात पता चला है कि शून्य ग्रेविटी में स्पेस स्टेशन के अंदर एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुँचने के लिए चलना नहीं, उड़ना होता है। अंतरिक्ष से पृथ्वी को देखना भी एक सुखद अनुभव है।
अंतरिक्ष से केवल समुद्र तथा पहाड़ अलग अलग दिखते हैं, बाकी दुनिया एक जैसी दिखाई देती है। अंतरिक्ष यात्रा के दौरान नाखून और बाल काफ़ी बढ़ जाते हैं। स्पेस स्टेशन में त्वचा की झुर्रियाँ समाप्त हो जाती हैं, लेकिन वापस पृथ्वी पर आने के बाद पुनः उभर आती हैं। स्पेस स्टेशन में नहाने की कोई व्यवस्था न होने के कारण सिर के बाल बहुत उलझ जाते हैं। स्पेस में जाने के बाद रीढ़ की हड्डी भी बढ़ जाती है, परंतु पृथ्वी पर वापस लौटने के बाद वह अपनी पूर्व अवस्था में आ जाती है। सुनीता विलियम्स ने अंतरिक्ष वैज्ञानिक बनने के बारे में कभी नहीं सोचा था। उनकी इच्छा थी कि वे एक पशु चिकित्सक बने, परंतु आज वे विश्व के सफल अंतरिक्ष वैज्ञानिकों की सूची में अपना नाम दर्ज करा चुकी हैं। देखा जाए तो सुनीता विलियम्स बहुमुखी प्रतिभा की धनी है। वे अंतरिक्ष वैज्ञानिक होने के अतिरिक्त नौसेना पोत चालक, हेलीकॉप्टर पायलट, गोताखोर और तैराक भी हैं। वे एक मैराथन धाविका भी हैं। सकारात्मक सोच की सुनीता विलियम्स कड़ी मेहनत और आत्मविश्वास को बहुत महत्व देती हैं। उन्हें सीधा सादा जीवन पसंद है तथा पारिवारिक संबंध उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। विभागीय।